Hey friends, welcome to exam partner channel मेरा नाम प्रविंट सिंग राजपुर रहीत है और आज अबर पढ़ने वाले है shortcut का case number 4 So case number 4 क्या है If f of x is x is to m यानि क्या आपका जो function है अगर वो x is to m है तो आपका formula क्या लगीगा So y पर क्या हो जाएगा 1 upon 5d into f of x f of x क्या आपका x is to m जो अपका case 4 है उसमें क्या रहेगा आपका binomial expression यानि जो आपका 5d रहेगा जो भी आपका equation रहेगा वो किस format में होना चाहिए आपका binomial format में So binomial expression का formula है 1 plus 1 plus x whole dash to n equals to this is the formula for 1 plus x is to n 1 plus nx plus n into n minus 1 x square upon 2 factorial plus n into n minus 1 n minus 2 x cube upon 3 factorial यह as it is कैसा होगा यह आगे infinity तक होगा So y यहाँ पर क्या आपका y पर n1 है फिर n minus 1 आगया फिर n into n minus 1 फिर n minus 2 same as it is यहाँ पर 1 factorial 2 factorial 3 factorial 4 factorial यहाँ खाना दग रहेगा भी आपका n number of रहेगा So आपका formula क्या है यहाँ पर 2 formula बाइने मिलके 1 plus x is to minus 1 and second is 1 minus x is to minus 1 जब भी आपका 1 plus x is to minus 1 दगेगा तो क्या करना आपको इसका answer क्या होगा 1 minus x plus x square minus x cube plus x is to 4 यानि आगर आप यहाँ पर sign देखोगे जो आपका alternative है देखे पहले positive है फिर negative है positive, negative, positive, negative till n तक जब भी आपका plus में रहेगा तब क्या आपका sign है वो alternative रहेगा अगर minus है तो क्या होगा all positive क्या होगा 1 plus x plus x square plus x cube plus x is to 4 यानि देखो x c power यहाँ बढ़ती जा रही है यहाँ पर same x c power यहाँ बढ़ रही है और यहाँ पर क्या होना चीए आपका जो यहाँ पर आपका हमेशा 1 प्लस start होना चीए जो भी आपका binomial expression रहेगा वो यहाँ आपका 1 plus something यानि क्या x को x हो यहाँ यानि आपका x होना चीए x और कुछ भी हो सकता है अपका स्टाटिंग में आपका हमेशा वन होना चाहिए ओके तो आपको समझ में आएगा किसको किस तरीक से सॉल किया जाएगा जो आपको फाइडी ओ माइनस में कैसे आ रहा है तो एकसांपल देखेंगे हम लोग कि कि क्या पर आपका फंक्शन क्यां होना अच्छी एकसिच तो एंगे आपको फंक्शन यानि क्या इखागए अगया एकसिच तो 4 सुस्टेप्टरपन कहा है फिस्ट्रेपीस वाट तो फाइंड़ तो फाइंड वाइस य सी जा ओता आपका इसलिए शुखन 5D equal to 0 so 5D कहां से मिलेगा आपको question message यानि आपके left part है वो left part कि आपका d square plus 1 जो आपका y का जो coefficient रहेगा पूरा वो आपका हो जाएगा auxiliary equation so d square plus 1 equal to 0 so d square equal to कितना मिला minus 1 so d equal to plus minus 1i यह कहां से मिलेगा जब भी आपका minus 1 उसका square करेंगे तो हमें क्या मिलेगा plus minus मिलेगा और 1i so formula कौन से लगे यहां पर imaginary formula so complimentary of imaginary function का answer क्या आएगा y equals to c1 cos x plus c2 sin x यह मिलेगा मुझे yc अप क्या find करना मुझे yp कैसे निकालेंगे step number 2 to find yp formula क्या yp equals to 1 upon 5d into f of x so 5d का से निकालेंगे आपका जो आपका auxiliary equation that is 5d so 5d के आपका d square plus 1 but आपका binomial expression क्या बोलता है 1 plus start होना चीए so मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ d square plus 1 को मैंने क्या लिखा जिफ मैंने rearrange है कैसे लिखा 1 plus d square into f of x के आपका right वाला part क्या यहाँ पे x is to 4 function यहाँ आपका x is to 4 okay अगर आप formula देखोगे तो formula में क्या है यहाँ पे देखिए 1 plus x is to minus 1 के formula क्या है alternative sign है plus minus plus minus और x की बावर रही है और यह increase हो रही है so 1 minus x plus x square minus x cube plus x is to 4 so यहाँ पे यहाँ पे जो आपका d square है वो क्या रहेगा यहाँ आपका x की value रहेगी so formula क्या आगया 1 minus x plus x square minus x square यहाँ पे x की value कितनी है d square तो क्या पे क्या आजएगा d square जहाँ पे x square तो यहाँ पे क्या हो जाएगा d square यहनि d raise to 4 so यहाँ पे क्या आगया 1 minus d square plus d raise to 4 minus d raise to 6 plus यहाँ end तक रहेगा then बहार की आपका x raise to 4 then मुझे अभी देखिए यहां पर यह एंड तक जाएगा अब मुझे stop काहा तक करना है d raise to की जो power है वो कहां तक मुझे end करनी है वो हम कैसे find करेंगे x की जो power है उससे x सा power यहां पर कितना है 4 तो कितना आगा है यहां पर कहा तक हम stop कहा पर करेंगे 4 पर तो यह जो 6 है वो मेरे क्यों हो जाएगा निगलेक्ट हो जाएगा तो कहा था गया 1-d2 plus d raise to 4 तो यहां थे मैं stop कर दूँगा तो क्या आगया 1-d2 plus d raise to 4 into x raise to 4 now अगर आप यहां पर देखोगे मैंने लिखा है यहां पर x equals to d square जो आपको मैंने भी formula बता है वो और capital D क्या हो था आपका d upon dx ओके so yp क्या हो जाएगा आप क्या करेंगे मैं x raise to 4 को multiply करेंगे पुरे bracket के साथ तो क्या हो जाएगा 1 into x raise to 4 is what x raise to 4 then minus यह आगे minus d square into x raise to 4 d square into x raise to 4 plus d raise to 4 into x raise to 4 d मतलब क्या होता है d upon dx that is derivative तो यहां पर क्या होगा d square into x raise to 4 यानि d square मतलब क्या होगा आपका double derivative यानि क्या करेंगे हम यहां एप x raise to 4 जो term है इसको मैं क्या करूँगा इसका double derivative लोगा तो यहां पर मेरा formula कम सा लगेगा x raise to n का formula क्या मैंना यहां पर n x raise to n minus 1 so n की value is what 4 तो मुझे answer यहां पर double derivative लिया तो मुझे क्या मिला 12 x square plus यहां पर क्या है d raise to 4 x raise to 4 यानि x raise to 4 को मुझे 4 times differentiate करना है यानि क्या करना है उसे मुझे derivative find करना है of what x raise to 4 so answer क्या मिला है 24 so yp कितना है मिला है x raise to 4 minus 12 x square plus 24 now क्या करेंगे general solution कैसे find करना है y equal to yc plus yp so y equal to yc कितना आगया c1 cos x plus c2 sin x plus आगया as it is yp कितना है x raise to 4 minus 12 x square plus 24 तो यह था आपका case number 4 shortcut method का next video में आपने देखेंगे case number 5 so आज के लिए इतना ही thank you so much video देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो like करो comment करो subscribe करो और अगर इस चैनल पर आप नए हो तो subscribe कर दीजिए और जो notes से वो description के link में डाल दूँगा तो महां से आप download भी कर सकते हो it's a free of watch thank you so much video देखने के लिए have a nice day